नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करता हूँ दोस्तों आपका एक और नए वीडियो में और मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल खेतीबाड़ी में। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं मटर की आप सफल खेती कैसे कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और लाइक करें, कमेंट करें। मटर की खेती दोस्तों आप समय रहते कर लेते हैं तो आपको कम खर्च में अधिक मुनाफा देती है। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं क्या कैसे कर सकते हैं इस। दोस्तों अगर मटर के खेती के बारे में बात की जाए तो मटर की खेती सर्दियों के मौसम में मटर की डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण भारतीय कृषि बाज़ारों और किसानों को मटर के अच्छे भाव मिलते हैं। इसी के चलते किसान मटर की खेती कर कम समय में अधिक लाभ कमा सकते हैं। और किसानों के लिए मटर की खेती करना बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि एक तो मटर की फसल अन्य सब्जियों के मुकाबले लागत कम लगती है और दूसरा कम समय में ही तैयार हो जाती है, इससे किसानों को मुनाफा भी अच्छा मिल जाता है। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं इसके लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी होती है। तो दोस्तों हरे मटर की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी की बात करें तो इसकी खेती के लिए दोमट और लाल भूमि मिट्टी सबसे अच्छी मानी जाती है, जिसका पीएच मान छः से साढ़े सात पीएच होता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मटर की खेती के लिए उपयुक्त जलवायु। तो जलवायु की बात की जाए तो मटर की खेती के लिए शीत और नम जलवायु अच्छी मानी जाती है। सर्दी के ठंड के मौसम में प्रारंभ में ही इसकी खेती की जाती है, क्योंकि उस समय तापमान 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड होता है तथा 10 से 15 सेंटीग्रेड तापमान पर मटर की फसल की पैदावार अच्छी होती है। बात करें अगर उत्तम समय की तो दोस्तों मटर की बुआई का उत्तम समय 10-15 अक्टूबर के मध्य सही माना जाता है, यानी कि अक्टूबर नवंबर में बुआई कर सकते हैं। लेकिन देश में अनेक क्षेत्रों के किसान अगेती फसल लेने के हिसाब से सितंबर महीने में ही मटर की बुआई कर देते हैं। जल्दी बुआई करने से मटर की फसल के रोग लगने की संभावना ज़्यादा रहती है और किसान को ज़्यादा खाद उर्वरक की जरूरत पड़ती है। अब बात करेंगे दोस्तों खेत के तैयारी की। मटर की खेती के लिए किसानों को मिट्टी पलटाने वाले कृषि यंत्र से मिट्टी को पलटा ले और इसके बाद दो से तीन बार सामान्य मिट्टी पलटाने वाले यंत्र से जुताई करके खेत को अच्छी तरह से तैयार कर लेना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मटर के बीज का। तो मटर के बीज दोस्तों आपको मार्केट में आसानी से बाज़ारों में मिल जाते हैं। मटर की खेती के लिए बीजों का उपचार करना बहुत ही ज़रूरी है। ये आज के समय करना ज़रूरी भी हो गया है। अलग अलग सब्जी फसल की खेती में बीज उपचार के लिए अलग अलग दवा का प्रयोग किया जाता है। मटर की खेती में बीज का उपचारित करने के लिए राइजोबियम या लेग्यूमिनोसेरम कल्चर का उपयोग कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आप वीडियो को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ रहे होंगे। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। आइए दोस्तों अब देख लेते हैं बुआई के समय पौधे से पौधे कि कितनी दूरी रखनी चाहिए। बात करें पौधे से पौधे की दूरी 15 से 20 सेंटीमीटर होनी चाहिए और मटर के बीज की गहराई की बात करें तो 4 से 6 सेंटीमीटर की गहराई में बुआई कर सकते हैं। और यदि आप अगेती खेती करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको खेती के लिए प्रति हेक्टेयर में बीज 90 किलो से 110 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। यदि आप लेट बुआई करना चाहते हैं तो उसके लिए 120 से 130 किलोग्राम मटर के बीज की आवश्यकता होती है। बात करेंगे दोस्तों मटर के सिंचाई की, तो इसमें दो सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है, जो एक फूल आते समय तथा दूसरी मटर के दाने बनते समय। मटर की फसल शीतकालीन वर्षा हो जाने पर दूसरी सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। अगर दोस्तों मटर के किस्मों की बात की जाए तो किस्में बहुत प्रकार की होती हैं। पछेती बुआई के लिए भी अलग अलग होती है और अगेती खेती के लिए भी अलग अलग होती है। तो आपको मटर की खेती के लिए अच्छी किस्म की हाइब्रिड बीज का ही चयन करें जिसमें अच्छी पैदावार मिले और आपको अच्छा मुनाफा कमाया जा सके। यदि दोस्तों फसल की अवधि की बात की जाए तो फसल की अवधि उस पर निर्भर करती है कि आप कौन सी किस्म का चयन कर रहे हैं, उस हिसाब से फसल की अवधि होती है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। धन्यवाद।
ਲੱਗਦੀ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਆ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੱਸਦੀ ਆ ਉਹ ਲੱਗਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆ। ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੱਕਦੀ ਆ।